जिस अज़रबैज़ान के लिए आर्मेनिया की लड़ाई में कथित तौर पर पाकिस्तान शामिल हुआ था, उस अज़रबैज़ान ने ऐन मौके पर धोखा दिया है। एक तरफ जहां तालिबान पाकिस्तान के लिए टेंशन बन रहा है, उसी समय अज़रबैज़ान का धोखा बहुत ही भारी पड़ रहा है। जानेंगे अज़रबैज़ान ने ऐसा क्या किया है, तो वहीं दूसरी तरफ भारत ने आखिरकार इतना बड़ा ऑर्डर क्यों दिया है। इस ऑर्डर से चाइना और पाकिस्तान दोनों की टेंशन जरूर बढ़ गई है। जियोपॉलिटिक्स में इस वक्त बहुत कुछ चल रहा है। हमेशा की तरह CIS News Network के इस एपिसोड में जानने को आपको बहुत कुछ मिलेगा। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। आर्मेनिया अज़रबैज़ान की जब लड़ाई हो रही थी तो कहा जाता है, हालांकि पाकिस्तान ने कभी स्वीकार नहीं किया है, पर कहते हैं कि इस युद्ध में पाकिस्तान का फुल सपोर्ट था। पाकिस्तान की कथित तौर पर सेना का भी कुछ न कुछ हाथ इसमें बताया जाता था। अज़रबैज़ान, तुर्की और पाकिस्तान एक बहुत ही बढ़िया वाली तिकड़ी माने जाते हैं, पर अभी अज़रबैज़ान ने एक फैसला लेकर पाकिस्तान को सख्ते में ला दिया है। ऐसा है कि अभी सबसे ज्यादा भड़का हुआ है पाकिस्तान तालिबान के ऊपर, मतलब अफगानिस्तान वाले तालिबान के ऊपर। ये जो स्क्रीन पर देख रहे हैं ना, इसे कहते हैं डूरंड लाइन। डूरंड लाइन को लेकर तालिबान के मंत्री ने एक ऐसा बयान दे दिया है जिस बयान के बाद पाकिस्तान के सारे होश उड़ गए हैं। पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के उप विदेश मंत्री को तुरंत इस बात के लिए आगाह भी कर दिया कि भैया आप गलत बोल रहे हो। अब दरअसल उप विदेश मंत्री ने क्या कहा था, तो उप विदेश मंत्री शेर मोहम्मद अब्बास स्टानिकजई ने कहा था कि डूरंड रेखा को हम बॉर्डर नहीं मान सकते हैं। पाकिस्तान ये सुनते ही बौखला गया। पाकिस्तान ने इसे काल्पनिक दावा करते हुए भूगोल, इतिहास और अंतर्राष्ट्रीय कानून के खिलाफ भी बताया। पाकिस्तान की ओर से कहा गया कि वो अफगानिस्तान सीमा की निर्विवाद वैधता पर जोर देता है और मानता है कि राजनीतिक बयानबाजी मूलभूत सच्चाई को नहीं बदल सकती है। डूरंड रेखा पाकिस्तान और अफगानिस्तान की सीमा तय करती है, जिसे विश्व इसको मान्यता देता है। अब दरअसल मामला क्या था, अफगानिस्तान से सोवियत वापसी की पैंतीसवीं वर्षगांठ थी और इस समय एक कार्यक्रम के दौरान तालिबानी सरकार में मंत्री हैं स्टैनिकजई, इन्होंने कह दिया कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान की सीमा तय करने वाले डूरंड रेखा को वो नहीं मानते हैं। अब कारण समझिए, डूरंड रेखा ही नहीं, कई जगहों पर विवाद छोड़कर रखा है अंग्रेजों ने। अंग्रेज जब जा रहे थे ना, तो उन्हें मतलब नहीं था कि बाद में क्या होगा, आपस में लड़ेंगे या भिड़ेंगे, क्या होगा, उन्हें कुछ पता नहीं था। बस उन्होंने लकीर उठाई, एक लकीर खींच दिया, भैया इधर का हिस्सा हो गया अफगानिस्तान का, इधर का हिस्सा हो गया पाकिस्तान का।
अब ये जो बॉर्डर खींचा, उस बॉर्डर में क्या होता है कि आधे लोग उधर हैं, आधे लोग एक ही समुदाय के इधर हैं, उधर कईयों के रिश्तेदार हैं, इधर कईयों के रिश्तेदार हैं। इस तरह का बंटवारा अंग्रेजों ने कई जगह पे किया है, तो उन्होंने एक झंझट का घर छोड़ ही दिया था। अब ये झंझट का घर निकल निकल कर समय समय पर वापस आता है। पाकिस्तान ने कोशिश भी की कि डूरंड लाइन पर हम बाड़ लगा देंगे और शायद वो अंदर ही अंदर खुश हो रहे थे कि तालिबान आ गया है तो हमें डूरंड लाइन में बाड़ लगाना आसान होगा, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। उल्टा अभी समस्या ये हो गई है कि पाकिस्तान वाले तालिबान यानी कि टीटीपी को कथित तौर पर लगातार समर्थन मिल रहा है अफगानिस्तान वाले तालिबान से। अभी भी एक, एक एक्शन जारी है। देखिए डेक्कन हेराल्ड की ये खबर है कि तालिबान कमांडर और उस, उसके साथ सहयोगियों को पकड़ा गया है पाकिस्तान में काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट के द्वारा। अब ऐसे हालात हैं तालिबान के और पाकिस्तान के। अब ऐसे हालात में चीन ने तो एक धोखा दे ही दिया, लेकिन चीन है माई बाप, उसको कुछ कहना बहुत मुश्किल है। पर अब दोस्त अज़रबैजान ऐसा करेगा ये पाकिस्तान ने बिल्कुल भी नहीं सोचा था। पाकिस्तान काफी लंबे समय से ये सोच रहा था कि हम ऐसा करेंगे, तालिबान को बोलेंगे कि आपको अगर दुनिया से मान्यता चाहिए तो हमारे साथ साथ चलो, वरना हम दुनिया से मान्यता नहीं देने देंगे। लेकिन इसके उलट क्या हो गया, चाइना ने अपने राजदूत भेज दिए और अफगानिस्तान ने भी अपने राजदूत भेज दिए। अब भारत की बात करें तो भारत ने भी संबंधों को बढ़ाना शुरू कर दिया। भारत समझ चुका है कि यहाँ पर अगर संबंध नहीं बढ़ाए तो बड़े खेल हो जाएंगे। अब इसी बीच ये देखने को मिल रहा है कि एक पुराने दोस्त इसने पानी फेर दिया। चीन के बाद अज़रबैजान ने भी तालिबान के साथ दोस्ती कर ली है और अपने पूर्णकालिक राजदूत को काबुल में नियुक्त कर दिया है और इतिहास में पहली बार किया है। अज़रबैजान के अफगानिस्तान में राजदूत हैं इल्हाम मम्मादोव। इन्होंने मुत्ताकी के साथ मुलाकात भी कर ली। तस्वीरें देख सकते हैं आप। और इस पत्र में इन्होंने एक पत्र सौंपा। इस पत्र में ये कहा गया कि हम तुम्हारे यहाँ अपने दूतावास को खोल रहे हैं। तालिबान ने भी कहा कि आपने हमारे यहाँ दूतावास खोला है तो हम भी आपके यहाँ दूतावास खोलेंगे। और ये सबसे बड़ा झटका है किसको, पाकिस्तान। यानी कि अफगानिस्तान को अब पाकिस्तान की जरूरत नहीं है। इसीलिए कहते हैं किसी भी देश को सबसे पहले अपने घर को देखना चाहिए, अपने घर में पैसे कहाँ से आएंगे, अपना घर खुशहाल कहाँ से रहेगा। दूसरे के घर की बर्बादी देखने के चक्कर में ना सबसे पहले अपना घर ही खत्म होता है, और ऐसा ही हो रहा है यहाँ पर पाकिस्तान के साथ। खैर, जहाँ एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है, वहीं दूसरी तरफ भारत ने अचानक से एक बड़ा ऑर्डर दे दिया है और इस ऑर्डर ने सारे पड़ोसियों को इस वक्त टेंशन में डाल दिया है, क्योंकि भारत का ऑर्डर कोई छोटा मोटा ऑर्डर नहीं है। भारत का ऑर्डर है चौरासी हजार पाँच सौ साठ करोड़ रुपए का। दरअसल हाल फिलहाल क्या हुआ कि पाकिस्तानी नौसेना ने अपना नौसेना दिवस मनाया और जब नौसेना दिवस मनाया तो इन्होंने एक बात की घोषणा चौदह फरवरी को। इन्होंने कहा कि हमारी दूसरी हैंगर क्लास की पनडुब्बी अब मिल चुकी है और चाइना ने हमें दे दिया है और हमने इसे Karachi shipyard and engineering works में रखा हुआ है। और आपको बता दें इसके साथ हो गया कि दो एआईपी युक्त पनडुब्बी पाकिस्तान के पास आ गई। चुपके चुपके ही सही पाकिस्तान को धीरे धीरे मजबूत कर रहा है चाइना, ये बात देखने को मिल रहा है। स्क्रीन पर ग्लोबल डिफेंस इनसाइट की इस ट्वीट को भी देख सकते हैं जिसमें इस बात की पुष्टि की गई। तो जैसे जैसे ये लोग मजबूत हो रहे हैं हथियारों से, होगा क्या? होगा ये कि भारत को अस्थिर करने की कोशिश होगी, भारत के लिए परेशानी खड़ा करने की स्थिति होगी और चाइना यही चाहता है। आने वाले समय में क्या सीन होगा आपको बता दूं। आने वाला सीन ऐसा होगा, पाकिस्तान के पास पैसों की कमी होगी, पाकिस्तान चाइना से पैसे मांगेगा और चाइना बदले में बोलेगा कि आप हमारे लिए ये काम करो, आप अपनी सेना को उधर भेज दो, इधर भेज दो। और इसी चीज को भांपते हुए भारत भी अपनी तैयारी कर रहा है। भारत ने चौरासी हजार पाँच सौ साठ करोड़ रुपए के हथियारों की खरीद को मंजूरी दे दी है और इसमें पंद्रह समुद्री टोही और मल्टी मिशन समुद्री जेट के अलावे छह फाइट रिफ्यूलर विमान भी शामिल हैं। Anti tank mines, fight refueller, heavyweight torpedo, अरबों डॉलर के हथियारों की खरीद की घोषणा कर दी है भारत ने, ताकि भारत भी तैयार रहे जब भी इस तरीके की स्थिति पैदा हो। वैसे आपको क्या लगता है इन सब मामले में, आपकी क्या राय है? कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।